Hello everyone, welcome to Study Vibes English for class 8th. इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे exam revision summary of the chapter5 thesummmitwithin from the text honeydew. और ये एकदम करेक्ट टाइम है इस चैप्टर की समरी को डिस्कस करने का, क्योंकि प्रीवियस जो वीडियोस थी उसमें हमने इस चैप्टर का कंप्लीट और डिटेल्ड ncert एक्सप्लेनेशन देखा था। दो पार्ट में वीडियो था, Part-1 और Part-2। अगर आप उन वीडियोस को देखना चाहते हैं तो जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी है और कमेंट सेक्शन में भी है। आप लिंक को क्लिक कर कर वो दोनों वीडियोस देख सकते हैं। और अब जो examrevision summary है इसमें बहुत सारे कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स होंगे जो कि आपको हेल्प करेंगे आपके एग्ज़ाम के टाइम पे क्विक रिवीजन में और एग्ज़ाम प्रिपरेशन में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। अगर आपको ऐसी और भी वीडियोस चाहिए तो आप नीचे दिए गए बेल आइकन को क्लिक कर दो ताकि आपको नए-नए अपडेट्स मिलते रहें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर जो आपको पिक्चर में जो फ़ोटो दिख रही है ये है मेजर hpsahluwalia की। इस चैप्टर में यानी कि thesummmitwithin में वो अपना एक्सपीरियंस शेयर कर रहे हैं कि जब वो वर्ल्ड के टॉलेस्ट पीक mounteverest पर पहुँचे थे तो उनको कैसा फील हो रहा था, जब उन्होंने नीचे देखा तो उनको कैसा लग रहा था। मेजर hpsahluwalia और साथ ही साथ जो उनकी पूरी टीम थी उनको क्या-क्या मुश्किलें हुई जब वो mounteverest पर चढ़े। बहुत सारे चीज़ बार उनको ऐसा भी लगा कि उन्होंने ये जो रास्ता है ये गलत चूज़ किया है। वो अपने आप को कर्स करते थे, कोसते थे कि उन्होंने क्यों mounteverest पर चढ़ने का सोचा, ये इतना ऊंचा है, ऑक्सीजन की कमी होती जा रही है जैसे जैसे ऊपर जा रहे हैं। उनको डर लग रहा था क्योंकि वो जो पीछे जाते तो भी उनकी लाइफ पे रिस्क था और आगे जाने में भी मुश्किलें थी। तो हम इस चैप्टर को डिस्कस करेंगे अच्छे से और साथ ही साथ इस चैप्टर का जो नाम है thesummmitwithin, summit का मतलब होता है किसी भी चीज़ के हाईएस्ट पीक पर पहुंचना, चाहे लाइफ में किसी एम पर पहुंचना हो, उसके हाईएस्ट पीक पर पहुंचना हो या फिर किसी माउंटेन के पीक पर पहुंचना हो, उसे समिट कहा जाता है। mounteverest पर पहुंचना तो एक अलग बात है, साथ ही साथ वो डिस्कस करते हैं कि हमने अपने माइंड में और अपने मन में जो समिट चूज़ कर रखा है उस तक पहुंचना mounteverest पर भी पहुंचने से ज़्यादा मुश्किल है। वो ऐसी बोल्ड स्टेटमेंट देते हैं और ऐसा क्यों कहते हैं वो हम इस चैप्टर में डिस्कस करेंगे। वो अपनी सारी फीलिंग्स रिकॉर्ड करते हैं कि highest summit of the world पर पहुंचकर उनको कैसा लगा। और चलिए स्टार्ट करते हैं। Mountains are always throwing a challenge to young, adventurous youth. The high peaks frighten the weak but provoke the mighty hearts to conquer them.
वो क्या कहते हैं कि जो माउंटेन होते हैं, जितने भी बड़े बड़े पहाड़ होते हैं, वो जो यंग लोग होते हैं उनको एक चैलेंज देते हैं कि तुम भी एडवेंचर पे आओ, और जितनी भी ऊंची ऊंची पीक्स होती हैं वो कमज़ोर लोगों को डरा देती है, लेकिन जिनका दिल जो है वो मज़बूत होता है उनको वो प्रोवोक कर देती है, उनको इस बात के लिए जगा देती है कि वो यहाँ पर आएँ, चैलेंज को एक्सेप्ट करें और कॉन्क्वर भी करें, यानी कि इस पर चढ़कर जीत हासिल करें। Major Ahluwalia an Everester gives the first hand account of how he felt while approaching the summit, the highest summit in the world. Major Ahluwalia यानी मेजर हरिपाल सिंह आहलूवालिया जो कि एक एवरेस्टर हैं, mounteverest पर चढ़ने वाले पहले सक्सेसफुल इंडियन हैं, उन्होंने यहाँ पे एक फ़र्स्ट हैंड अकाउंट दिया है, यानी कि उन्होंने अपना पूरा एक्सपीरियंस शेयर किया है कि इस समिट पर पहुँचने पर उनको कैसा फील हुआ, जो कि है highest summit in the world. Standing on the summit of Everest, he looked below. His first feeling was that of humility. He thanked God for his successful attempt, but he also felt sad that because there would be nothing higher to climb. Everest के समिट पर खड़ा होने पर, यानी कि वर्ल्ड के हाईएस्ट पॉइंट पर जब वो खड़े थे और उन्होंने नीचे देखा तो उनको एक बहुत प्यारा पैनोरामिक सीन दिखा, बहुत खुशी भी हुई और साथ ही साथ एक जो पहली फीलिंग उन्हें आई वो थी ह्यूमिलिटी की फीलिंग। ह्यूमिलिटी का मतलब होता है विनम्रता, यानी कि उनको ऐसा फील हुआ कि ये सब जो हो पाया है ये उनकी टीम की वजह से हो पाया है, वो अकेले नहीं थे, उनकी टीम ने उनका साथ दिया, जो सपोर्ट है वो उनकी फैमिली का था और इस सब चीज़ का सपोर्ट जो है वो उनको यहाँ तक लेकर आया है। उन्होंने गॉड को भी thank किया कि उनका जो अटेम्प्ट है वो बिल्कुल सक्सेसफुल रहा है, लेकिन उनको उसी टाइम पर थोड़ी सी उदासी भी फील हो रही थी क्योंकि उनको क्या लगा कि अब इससे ऊंचा तो कुछ है ही नहीं, अब जितने भी रास्ते हैं वो तो नीचे की तरफ जाएंगे, अब उनके लिए ऐसा कुछ नहीं बचा है जिस पर वो चढ़ सकें। Conquest of Everest is a lifetime joy, it changes the climber completely. Major H P S Ahluwalia के कहते हैं कि एवरेस्ट पर चढ़ना लाइफ टाइम जॉय देता है, आप अपनी लाइफ में बहुत खुश रहते हैं अगर आप एक बार इस पे चढ़ जाएं, और साथ ही साथ ये क्लाइंबर को, चढ़ने वाले को कम्प्लीटली बदल देता है। While getting down from the summit in 1965, he asked himself the question why he chose to climb Everest. नीचे आने के बाद उन्होंने खुद से एक क्वेश्चन पूछा, ये उनकी ही फ़ोटो है, उन्होंने अपने आप से एक क्वेश्चन पूछा कि क्यों उन्होंने mounteverest को ही चूज़ किया चढ़ने के लिए। More so, why do people climb mountains? It is not easy to answer the question. The simplest answer is that because the summit is there. साथ ही साथ उनके दिमाग में एक ये क्वेश्चन भी था कि लोग माउंटेन पर चढ़ते ही क्यों हैं और वो भी क्यों चढ़े माउंटेन पर। तो आंसर तो सिंपल सा यही है, क्योंकि ये माउंटेन्स हैं, इनका अस्तित्व, इनका होना ही ये पॉसिबल कर पाता है कि लोग इन पर चढ़ें। It is a difficult and risky adventure but man is delighted to overcome all odds. Mountain climbing is a test of man stamina and will power. ये एक बहुत ज़्यादा मुश्किल और रिस्की एडवेंचर है, लाइफ का रिस्क रहता है, आप अपनी लाइफ को दाव पर लगाते हो, लेकिन जो इंसान होता है उसके पास ये पावर होती है कि वो जितनी भी मुश्किलें हैं उनको ओवरकम कर सके, पार कर सके। और माउंटेन क्लाइंबिंग भी इंसान का एक टेस्ट होता है कि इंसान के पास कितना स्टैमिना है, कितनी विल पावर है, कितनी इच्छा शक्ति है किसी भी चीज़ को पार करने की। और आगे हम बताएंगे mountains have been a great attraction to the writer since his childhood. जो माउंटेन्स हैं वो एक बहुत बड़ा अट्रैक्शन रहे हैं राइटर के लिए जब से वो बच्चे थे। Mountains are nature's best creation, most beautiful and majestic. जो पहाड़ है वो ऑथर को बचपन से ही बहुत पसंद है और बचपन से ही वो ऑथर को अपनी तरफ अट्रैक्ट करते हैं। ऑथर ये भी कहते हैं कि ये नेचर के बेस्ट क्रिएशन है, नेचर का सबसे प्यारा गिफ्ट है और बहुत ब्यूटीफुल है और बहुत बड़े हैं, विशाल हैं। As for Everest, it is the highest and the mightiest. The climber has to struggle hard with rock and ice. The biggest problem is that one cannot give up the climb halfway if one sees the danger ahead. ऐसा है कि जो एवरेस्ट है वो सबसे ज़्यादा ऊंचा है और माइटीएस्ट यानी कि सबसे ज़्यादा ताकतवर भी है। जो भी इस पर चढ़ने की कोशिश करता है उसको बहुत ज़्यादा मुश्किलें होती हैं क्योंकि बहुत कठोर चट्टानें होती हैं और साथ ही साथ बर्फ़ भी होती है। और सबसे ज़्यादा जो प्रॉब्लम है वो ये है कि अगर आपको बीच रास्ते में ही अगर कोई डेंजर दिखता है तो आप उस वक्त उस चढ़ाई को बीच में नहीं छोड़ सकते हो। The climb down is as risky as going up, क्योंकि नीचे उतरना उतना ही ज़्यादा रिस्की है जितना कि ऊपर चढ़ना था। And when the summit is conquered, one's feeling of victory and happiness is boundless. और एक बार जब आप उस पर पहुंच जाते हो, ऊंचाई पर पहुंच जाते हो, तो जीतने की जो खुशी होती है, वो जो हैप्पीनेस है वो बाउंडलेस है, यानी कि उसकी कोई लिमिट नहीं है। The writer says that the beauty, ruggedness and the difficulties attract him. Writer ये कहते हैं कि mounteverest की जो सुंदरता है, उसकी रगनेस कि कैसे वो इतना ऊबड़ खाबड़ है, इतना मुश्किल है और उस पर चढ़ने में जितनी भी मुश्किलें हैं, यही बातें उसको उसकी तरफ अट्रैक्ट करती हैं। एक्सपीरियंस, अब ऑथर जो है वो अपना एक्सपीरियंस एक ऐसे तरीके से बता रहा है कि जैसे वो कह रहे हो कि चढ़ना एक तरीके से 90% हेल है और सिर्फ 10% ब्यूटी है। और इस एक्सपीरियंस में वो बताते हैं कि ब्रीदिंग इज़ डिफ़िकल्ट, ऊपर जाते जाते एटमॉस्फेरिक ऑक्सीजन का लेवल जो है वो कम हो जाता है और सांस लेने में मुश्किल होती है। You curse yourself for accepting the challenge, आप अपने आप को कोसते हो कि आपने ये चैलेंज को एक्सेप्ट ही क्यों किया। At times you feel like giving up the struggle, कई बार ऐसा लगता है कि सारी कोशिशों को छोड़कर रुक जाओ। But you don't do it, लेकिन आप ऐसा करते नहीं हो। Your companion keeps up with you, क्योंकि जो आपके साथ आपकी जो टीम होती है, जो कंपेनियन होते हैं, वो आपको इंस्पायर करते हैं, आपको हौसला देते हैं। Both draw strength and inspiration from each other. जो भी आपके साथ लोग हैं आप उनकी इंस्पिरेशन बनते हो और वो आपकी। I hope आपको ये चैप्टर का एक्सप्लेनेशन अच्छा लग रहा होगा। अगर आपको अच्छा लग रहा है तो आप प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दो। Next, it seems that there is no end to struggle, but soon you find yourself on the summit. You see the vast valleys below. ऐसा लगता है कि ये जो स्ट्रगल है, ये जो मुश्किलें हैं, ये ख़त्म ही नहीं होंगी और हम ऊंचाई पर कभी पहुंच ही नहीं पाएंगे। लेकिन जैसे ही आप समिट पर पहुंच जाते हो तो आप क्या देखते हो कि नीचे इतनी बड़ी बड़ी घाटियां हैं। You remember God and bow down. जिस भी भगवान को आप मानते हो उनके आगे आप सर झुका लेते हो। The writer left Guru Nanak picture on Everest. जो राइटर हैं, जो ऑथर हैं हरिपाल सिंह, वो वहाँ पर गुरु नानक देव जी की फ़ोटो छोड़ते हैं। Rawat left a picture of goddess Durga, और जो उनके साथ के लोग हैं जैसे कि रावत, वो गॉडेस दुर्गा की फ़ोटो को वहाँ छोड़ते हैं। फू डॉर्जी जो है वो बुद्धा के एक रेलिक को यानी कि बुद्ध के एक स्मारक को वहाँ पर छोड़ते हैं। Hillary had put a cross under a heap of rocks. और जो हिलेरी हैं जो कि फर्स्ट थे, इंडियन नहीं लेकिन जो फर्स्ट थे जो कि एवरेस्ट पर चढ़े थे, उन्होंने वहाँ पर चट्टानों के नीचे एक क्रॉस को जो कि क्रिश्चियन का साइन है वहाँ पर छोड़ा था। These were not symbols of victory. ये जीतने के सिंबल नहीं है कि आप वहाँ पर पहुँच कर जीत गए हो, लेकिन ये रिस्पेक्ट के सिंबल हैं क्योंकि गॉड ने आपका साथ दिया इसलिए आप उस पर सक्सेसफुल हो पाए। Everest summit is very high and difficult. Everest पर चढ़ना बहुत ऊंचा है और डिफ़िकल्ट भी है। But there is another summit which is invincible, it is within our mind. लेकिन एक और समिट है जिसको आप नकार नहीं सकते। इनविंसिबल का मतलब होता है जिसको आप नकार नहीं सकते और वो आपके खुद के माइंड में होता है। हर किसी के माइंड में भी एक एवरेस्ट है। One is physical, the other is emotional and spiritual. एक तो है फिजिकल और जो दूसरा है वो क्या है, इमोशनल एंड स्पिरिचुअल। एवरेस्ट पर चढ़ना तो सिर्फ एक फ़िज़िकल क्लाइंब है, आपको फ़िज़िकल ऑब्स्टिकल्स देखने को मिलेंगे, कुछ फ़िज़िकल डिफ़िकल्टीज आएंगी, वहाँ पर जो है ऐसा डर लगता रहेगा कि चट्टानें गिरेंगी। ऐसे ही लाइफ में भी ऐसे ही होता है, मुश्किलें आती हैं और उनको ओवरकम करना ही समिट पर पहुँच जाना है। They teach us about the world and about our self. उन्होंने ये भी बात कही थी कि जो एवरेस्ट पर चढ़ाई है उनको एकदम पूरी तरीके से बदल देती है और साथ ही साथ वो उसको वर्ल्ड के बारे में सिखाती है और ख़ुद के बारे में भी बहुत कुछ सिखाती है। वो बता देती है कि इंसान इस पूरे यूनिवर्स के आगे कितनी छोटी सी चीज़ है, कि यूनिवर्स कितना बड़ा है और एवरेस्ट भी कितना बड़ा है। The author's experience as an Everester has inspired him to face life problems firmly.
ऑथर का जो एक्सपीरियंस है एक एवरेस्टर होने के नाते उनकी लाइफ को, लाइफ की जो प्रॉब्लम्स हैं उनको सॉल्व करने में बहुत ज़्यादा मदद करता है। और वो ये भी कहते हैं कि there are no limits to knowledge, की नॉलेज की कोई लिमिट्स नहीं होती। Self realization is the noblest and the mightiest form of knowledge, कि खुद को रियलाइज़ कर लेना कि आप कुछ कर सकते हो, यही सबसे अच्छी और ताकतवर फॉर्म होती है नॉलेज की। The conquest of the self is more difficult than conquering Everest. खुद पर जीत लेना, अपने एम को पा लेना जो है वो ज़्यादा डिफ़िकल्ट है एवरेस्ट को चढ़ने से। और यहाँ पर जो है इस चैप्टर की समरी कंप्लीट होती है। आई होप आपको अच्छी लगी हो। Thanks for watching.